नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे zerodha kite मोबाइल एप्लीकेशन में ipo apply kaise karte हैं, इसका कंप्लीट लाइव प्रोसेस इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाला लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबसे पहले देख सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ipo apply करने के लिए आपके पास में कोई सा भी एक Demat Account होना चाहिए। अगर आपके पास में नहीं है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्ट अकाउंट ओपन करने का लिंक दिया गया है, डायरेक्टली आप लोग जाके अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं zerodha kite मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू ipo apply kaise karte हैं। तो सिंपल दोस्तों, आपको zerodha kite मोबाइल एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। कुछ इस तरीके का होम इंटरफेस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ipo apply करने के लिए दोस्तों आपको सिंपल नीचे की साइड में ऑर्डर्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग ऑर्डर के ऑप्शन पे क्लिक करोगे नीचे की साइड में, तो ऊपर की साइड में एक आपको यहाँ पे ipo लिखा हुआ आएगा। इस ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग ipo के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आपको यहाँ पे लिस्ट शो करेगी। जो भी ipo फिलहाल करंट टाइम में चल रहे हैं या फिर क्लोज हो चुके हैं, उनकी लिस्ट आपको यहाँ पे शो होगी। जैसे कि आप लोग हमारी स्क्रीन पे देख सकते हैं दोस्तों, फिलहाल तीन ipo यहाँ पे ओपन है, जिनमें आपको यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन आ रहा है। तो अगर आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन आना चाहिए, आप उनमें अप्लाई है वो कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल दोस्तों, हम लोग यहाँ पे नेटवेब टेक्नोलॉजी लिमिटेड के ipo में अप्लाई करने वाले हैं। तो सिंपल आप लोग देख सकते हैं हमारी स्क्रीन पे ये नेटवेब का ipo है, इस पे हम लोग अप्लाई करने वाले हैं। तो सिंपल आपको सामने की साइड में अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही हम लोग यहाँ पे अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे दो ऑप्शन शो करेंगे इन्वेस्टर टाइप में। एक आपको इंडिविजुअल इन्वेस्टर दिया गया है, सेकंड आपको एम्प्लॉय दिया गया है। अगर आप लोग किसी भी कंपनी में काम करते हैं और उसी कंपनी का ipo आता है तो उस कंपनी में आप लोग एम्प्लॉय है तो फिर आप लोग एम्प्लॉय सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर नॉर्मली आप लोग है वो इंडिविजुअल को सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि हम लोग यहाँ पे इंडिविजुअल को सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद में देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पे इस ipo की यहाँ पे आपको डिटेल शो करेगी। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं क्वांटिटी कितनी रहेगी इसमें, प्राइस रेंज क्या रहेगा, डेट्स क्या है इसकी, जो इंपॉर्टेंट डेट, क्लोजिंग कब होगा, ओपनिंग डेट कब है, लिस्टिंग कब होगी, ये सारी डिटेल आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों सब्सक्रिप्शन डेटा भी दिया गया है। अगर आप लोग देखना चाहते हैं कि कितने लोगों ने इस ipo को सब्सक्राइब किया है तो वो आप लोग यहाँ पे जो ये ऑप्शन दिया गया है सब्सक्रिप्शन डाटा, इस ऑप्शन पे क्लिक करके और आप लोग वहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों नीचे की साइड में देखिए ipo में जो ओपनिंग डेट है, एंडिंग डेट है क्या है, वो आप लोग यहाँ पे सब चेक कर सकते हैं। रिफंड कब आएगा आपका, वो सारी डिटेल्स आप लोग यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो आपको ipo apply करना है, सिंपल आपको जो अप्लाई का ऑप्शन दिया गया है इस ब्लू वाले कलर वाले आपको अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आपके सामने अप्लाई करने का डैशबोर्ड है वो ओपन हो जाएगा। तो सबसे ऊपर में आपको यूपीआई आईडी एंटर करना है, जो, जो भी आपकी यूपीआई आईडी है। अगर आपको यूपीआई आईडी नहीं पता है तो आप जैसे कि फ़ोन पे यूज़ करते हैं, पेटीएम यूज़ करते हैं, गूगल पे यूज़ करते हैं, कोई भी आप लोग यूपीआई ऐप यूज़ करते हैं, उसकी प्रोफाइल में जाइएगा, सिंपल आपको यूपीआई आईडी मिल जाएगी। वो यूपीआई आईडी आपको यहाँ पे एंटर करना है। ऊपर में आपको यूपीआई आईडी एंटर करना है। सेकंड ऑप्शन में आपको जो ये एट दी रेट लगा हुआ आ रहा है, इस ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आपको at the rate S B I, at the rate H D F C bank, ये सारी आपको यहाँ पे आईडी के आगे वाली शो करेगी। तो जैसे कि हम लोग फ़ोनपे का यूज़ कर रहे हैं तो at the rate Y B L हमारी U P I I D के सामने लिखा हुआ है, तो हम लोग यहाँ पे at the rate Y B L को यूज़ करेंगे। उसके बाद में देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पे बिड क्वांटिटी में ऑटोमेटिकली आपको शो करेगा। कट ऑफ प्राइस का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे आपको ब्लू कलर वाला जो चेकआउट दिया गया है यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद में देखिए नीचे की साइड में एक चेक बॉक्स दिया गया है, इस ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करने के बाद में नीचे की साइड में देखिए आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आपका यहाँ से ipo एप्लीकेशन है वो सबमिट हो चुका है। आपने जो भी यूपीआई आईडी एंटर की है इसमें, उस ऐप को आपको ओपन करना है और उसमें आपको पेमेंट रिक्वेस्ट जाएगा, वहाँ से आपको पेमेंट है वो सक्सेस कर देना है और उसके बाद में आपका ipo है वो अप्लाई हो जाएगा। जो भी अलॉटमेंट की डेट होती है दोस्तों, उस दिन आप लोग ipo का अलॉटमेंट स्टेटस है वो चेक कर सकते हैं। और उसके बाद में अगर आपको आता है तो आप लोग अपने Demat Account के माध्यम से शेयरों को सेल करके और आप लोग अपने पैसों को बैंक अकाउंट में विड्रॉ कर सकते हैं। सो ये है दोस्तों zerodha kite मोबाइल एप्लीकेशन से ipo apply करने का प्रोसेस। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, बहुत बहुत धन्यवाद।